आज 19 अगस्त को श्रामण सुकलपक्ष की पूर्णी माति थी और सो मुआर का दिन है। पूरे 12 राशियों का दिन कैसा रहेगा। बात करते हैं मेश राशी की। तो मेश राशी के लिए आज का दिन महत्तोपूर्ण है। बेरोजगार लोगों को रोजगार प्राप्त होगा। आज आप वाद विवाद से बचें। उपाए उकते हुए सुरी को प्रणाम करें। ब्रिशब राशी परिवार में कोई मांगलिक कारे संपन्न होगा। परिवार में खुसियों का संचार होगा। बेरोजगारों को रोजगार प्राप्त होगा। उपाए केसर का तिलक माथे पर लगाएं। मितुन राशी क्रोध पर नियंतरन रखें। रोजगार के अउसर प्राप्त होगे। नौकरी में पदोन्नती होगी। उपाए बासुरी में खांड भरकर एकां तस्थल में दवाएं। करक राशी आज के दिन कोई सुप समाचार प्राप्त होगा। व्यापारियों को कामना करना पड़ सकता है। उपाए भगवान शिव की पूजा करें। कन्या राशी मित्रों के सहयोग से बड़ा लाब हो सकता है। किसी अंचाही यात्रा पर जाना पड़ सकता है। मजदूर वर्क को रोजगार मिलेगा। उपाए भगवान शिव की पूजा करें। तु श्चिक रासी, खेल कूत प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी, व्यापार में अच्छी आय होगी, पैत्रिक धन संपत्ती मिलने की बाधा दूर होगी, उपाय, स्री राम रच्छा कवच का पाठ करें। धनु राशी, संतान सुख में ब्रिध्धी होगी, व्यापार में नए प्रयोग लावकारी होगे, रुके हुए कारे बनने से सफलता प्राप्त होगी, उपाय, कुत्ते को मीठी रोटी खिलाएं। मकर राशी, घर परिवार में मांगलिक और धार्मिक कारे होने के योग बनेंगे, व्यापारी छेत्र में सफलता प्राप्त होगी, सरकारी छेत्र में कारेरत लोगों को संगर्स करना पड़ेगा, उपाय, गेहु गुड, केले और कंबल का दान करें। कुम्भ राशी, सुख सुविधा में विगना आएगा, ग्रिहस्त जीवन में जीवन साथी से दूर जाना पड़ सकता है, उपाय, मास मदिरा का सेवन न करें। मीन राशी, व्यवसाय के प्रति रूची बढ़ेगी, कारे छेत्र में चली आ रही विगना बाधाएं कम होंगी, आए के स्रोतों में ब्रिद्धी होगी, उपाय, स्री हनुमान जी के दाये पैर का सिंदूर अपने माथे पर लगाएं।